दोस्तों स्वागत है आपका अपने इस चैनल पर और आज के इस video में हम बात करेंगे beta Program के बारे में। जी हाँ दोस्तों, beta Program kya hota hai और Play Store से आप beta Program की मदद से किसी भी एप्लीकेशन का update जो है वो सबसे पहले जो है अपने Mobile में यहाँ पर ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे जो है आप सबसे पहला update जो है या फिर सबसे पहले जो ऑफिशियली रिलीज़ नहीं होता है वो update आपके Mobile में आप कैसे जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो बने रहिए दोस्तों इस video के साथ और चलिए बिना वक्त गवाए करते हैं इस video को शुरू। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर beta Program की बात करें तो किसी भी एप्लीकेशन को जो update दिया जाता है तो वो update दोस्तों ऑफिशियली रिलीज़ होने के बाद सभी लोगों के लिए जो है वो अवेलेबल होता है। ठीक है दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर व्हाट्सएप की बात करते हैं, व्हाट्सएप ने एक नया फीचर यहाँ पर जो है अपने update में दिया है, लेकिन वो फीचर आपको तभी मिल पाएगा जब उसे ऑफिशियली रिलीज़ किया जाता है। मतलब ऑफिशियली जब भी update रिलीज़ होता है तो आप कभी भी Play Store पर जाकर उस update को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं या फिर उस एप्लीकेशन को जो है वो Update कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, लेकिन अगर आप beta Program में ज्वाइन हो जाते हैं तो ऐसे में क्या होगा कि वो जो update आया है, जो नया फीचर वाला update आया है, वो सबसे पहले आपको मिलेगा। ठीक है, और वो ऑफिशियली रिलीज़ नहीं होगा, वो जो है वो सिर्फ और सिर्फ बीटा टेस्ट के लिए होगा या फिर कह सकते हैं beta Program के लिए होगा, जिसमें कि आपने भी उसे ज्वाइन करा है। तो ये update दोस्तों आपको सबसे पहले मिलेगा और इससे आप उस update को देखेंगे कि किस तरह से ये फीचर जो भी इन्होंने दिया है ये सही ढंग से काम करता है या नहीं करता है। अगर आपको लगता है कि इसका फीडबैक आपको सामने व्हाट्सएप को देना है तो आप beta Program के तहत जो है वो जो भी update होगा या जो भी फीडबैक होगा वो सामने आप दे सकते हैं। इससे वो क्या होगा, जो भी यहाँ पर update में कमियाँ हैं दोस्तों उसे जो है यहाँ पर व्हाट्सएप जो है वो क्लियर कर देगा और उसके बाद जो है इसे ऑफिशियली रिलीज़ करेगा। तो आज हम यही सेटिंग देखने वाले हैं कि अगर आप भी beta Program को ज्वाइन होना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा। तो चलिए जानते हैं, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। सो गाइस देखिए, आप यहाँ पर साइड में स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि आपको यहाँ पर beta Program में ज्वाइन होने के लिए क्या करना होगा। तो सबसे पहले आपको अपना Play Store जो है वो ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पर Play Store को ओपन कर लेता हूँ। Play Store को ओपन करने के बाद आप जिस भी एप्लीकेशन के beta Program में ज्वाइन होना चाहते हैं आपको उस एप्लीकेशन पर जाना होगा। तो मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता देता हूँ कि मेरे जितने भी एप्लीकेशंस यहाँ पर इंस्टॉल है दोस्तों, इनमें से मैं देखूँगा कि कहाँ पर मैं beta Program में ज्वाइन हो सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं सिंपली अब सर्च तो नहीं करते बैठूंगा, मैं डायरेक्टली यहाँ पर आपको देख पा रहे स्क्रीन पर कि तीन लाइन आपको दिखाई दे रही है लेफ्ट में ऊपर में, आपको यहाँ पर बस आ, क्लिक करना है या फिर टच कर देना है और उसके बाद में माय ऐप्स एंड गेम में आपको चले जाना है। दोस्तों यहाँ पर आप माय ऐप्स एंड गेम में आने के बाद आप देख सकते हैं जितने भी आपके Mobile में ऐप्स इंस्टॉल होते हैं वो सारे के सारे यहाँ पर अपडेट्स के लिए आपको दिखाई देते हैं। तो मैं एक एक करके आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर हम ज्वाइन हो सकते हैं या फिर नहीं हो सकते हैं। देखिए क्या होता है कि अगर कुछ जो यहाँ पर ज्वाइन का ऑप्शन होता है वो तभी आपको देखने को मिलेगा कि जब आपका यहाँ पर Beta Program अवेलेबल होगा। तो कुछ ही लोगों को ये मिलता है दोस्तों, अगर आप इसे पहले ही रजिस्टर कर देते हैं या फिर ज्वाइन कर देते हैं तो इससे आपको बेनिफिट मिलेगा। तो अभी हम देखेंगे कि क्या हमें पहले तो यहाँ पर जो व्हाट्सअप मैसेंजर है, क्या व्हाट्सअप मैसेंजर में मुझे Beta Program मिल सकता है या फिर नहीं मिल सकता। तो हम पहले इसे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि नीचे नीचे जैसे आप स्क्रॉल कर रहे हैं, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर Beta Program is full. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर Beta Program जो है वो फुल हो चुका है। कहने का मतलब कि है यहाँ पर कई सारे लोगों ने जो है इस प्रोग्राम में पहले ही अपने आप को ज्वाइन कर लिया है, जिसके वजह से अब आप इस प्रोग्राम में जो है वो बीटा वर्जन को ज्वाइन नहीं कर सकते। तो चलिए अब बैक आ जाते हैं, अब दूसरे किसी एप्लीकेशन में जाकर देखते हैं कि क्या हमें Beta Program ज्वाइन के लिए मिलता है। तो आपको यहाँ पर फाइल बाय गूगल जो है ये एक एप्लीकेशन है दोस्तों, जो कि मेरे Mobile में यहाँ पर डाउनलोड है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि क्या हम Beta Program में ज्वाइन हो सकते हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पर ज्वाइन द बीटा, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर देख पा रहे हैं ज्वाइन द बीटा लिखा हुआ है और आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं try new feature before they are officially release, okay, and give your feedback. दोस्तों, तो मैंने आपको कहा था कि Beta Program के तहत ज्वाइन जब होते हैं तो कुछ ही लोगों को इसके सबसे पहले अपडेट्स मिलते हैं, उसके बाद अगर उसमें कोई भी कमी है तो आप उसे फीडबैक जो है वो डेवलपर को दे सकते हैं। तो कुल मिला के जो है इस तरह से जो है आप अपने किसी भी एप्लीकेशन का update अगर आप सबसे पहले अपने Mobile में चाहते हैं तो पहले आप इसे ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने के लिए कोई पैसे नहीं लगते हैं यहाँ पर, और आप जो है यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम ज्वाइन कर लिए हैं। अब ज्वाइन करने के बाद क्या होगा कि जो भी नया update, जो भी जो कि ऑफिशियली रिलीज़ नहीं हुआ है, वो जो नया update दोस्तों आएगा वो मैं यहाँ से जो है वो update ले पाऊँगा। लेकिन आपको आकर यहाँ पर देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से अपडेट्स नए आए हैं। कई बार क्या होता है हम अपडेट्स की तरफ ध्यान ही नहीं देते, जिसके वजह से फिर हमारे हाथों से जो बीटा का update होता है दोस्तों वो नहीं मिल पाता है। सो, अगर आप भी किसी भी एप्लीकेशन का सबसे पहले update चाहते हैं तो आपको इस तरह से जो है Beta Program को ज्वाइन होना पड़ेगा। सो गाइज़, आज के इस video में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, और अगर हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।